समाजवादी पार्टी के समाजवादी पार्टी के सबसे आप मतलब अच्छे प्रवक्ता आप लगते हैं मुझे शौकत अली जी।
गौरी शंकर जी,
बहुत हर हर सवाल पर मुस्कुराना जरूरी होता है। बोलिए सर, दो मिनट का टाइम है, फिर ब्रेक पे जाएंगे, फिर आपके पास दोबारा हम आएंगे।
शुक्रिया गौरी शंकर जी। गौरी शंकर जी, मैं पार्टी के प्रतिनिधित्व के साथ साथ एक व्यापारी हूँ और व्यापारी क्योंकि देश की रीढ़ की हड्डी होता है, टैक्स पेयर होता है।
जी। हम्म
वो ये उम्मीद लगाता है सरकार किसी की भी हो, लेकिन ये सोचता है कि जब हम टैक्स पेयर हैं तो हम सरकार से उम्मीदें लगा सकते हैं और सरकार जब कोई बजट पेश करेगी तो मेरा ख्याल जरूर रखेगी। लेकिन हम लोग भी टकटकी लगाए इस बजट को देख रहे थे, उम्मीद थी कि हो सकता हो कुछ अच्छा होगा, लेकिन दुर्भाग्य है,
तो क्या क्या उम्मीद क्या कर रहे थे आप, जरा बताइए इसको।
तमाम, मैं बता रहा हूँ, तमाम तरीके की उम्मीदें होती हैं व्यापारी की। जब बजट पेश हुआ तो फिर उसी तरीके की बातें सामने आई कि हम टैक्स पेयर तो जरूर हैं, इस देश में हम दूध देने वाली गाय की तरह हो गए, हमसे टैक्स लिया जाता है लेकिन हमारी चिंता नहीं करती है कोई भी सरकारें। जितनी भी केंद्र में सरकारें रही उन लोगों ने कभी देश के व्यापारी की चिंता नहीं की। अगर चिंता की होती तो मुझे लगता आज देश का व्यापारी इनके बजट पर मिठाइयां बांट रहा होता, लेकिन दुर्भाग्य है कि वो आज कोसने का काम कर रहा है। मुझे लगा था कि ये बजट इतना अच्छा हो गया है कि सोना सस्ता और राशन महंगा हो गया, अब लोग सोना खाने का काम करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। देश राशन से ही राशन ही खाएगा, सोना तो नहीं खाएगा।
हम्म
देश में उम्मीद थी कि कुछ चीजों पर राहत मिलेगी, लेकिन राहत नहीं मिली। हमेशा एक हम लोग को चुभती रही चीजें।
ओ ओम प्रकाश जी सोच रहे होंगे अभी तो मैं दमदार शानदार कर रहा था, विनोद जी पहले ही बोले कि कहाँ से दमदार कहाँ से शानदार।
जो टैक्स,
अब शौकत अली जी कह रहे हैं कि मैं तो व्यापारी भी हूँ भाई साहब, मैं थोड़ी सिर्फ सिर्फ समाजवादी पार्टी का प्रवक्ता नहीं। तो लेकिन लेकिन शौकत अली जी थोड़ा सा कम शब्दों में बताइए कि क्या उम्मीद क्या कर रहे थे आप? व्यापारी हैं, जिस चीज का भी व्यापार करते हो, मैं उसमें नहीं जाना चाहता हूं, तो क्या उम्मीद कर रहे थे, कहां पर छूट मिलनी चाहिए थी आपको?
तमाम चीजों की बात है गौरी शंकर जी, तमाम चीजों की एक एक बताऊंगा तो बहुत सारी चीजें।
हम्म हम्म
देखिए, सरकार को टैक्स देने वाले व्यापारी को, सरकारों को पता होता किन किन चीजों में हम लोगों ने छूट की मांग की, बाकायदा लिखित में भी।
तो सर समाजवादी पार्टी की सरकार अगर आती है केंद्र सरकार में तो आप लोग बजट पेश नहीं करोगे क्या? करोगे ना?
<laughs> नहीं, बजट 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 पेश करेंगे, लेकिन आपके channel के माध्यम से एक संदेश जरूर देना चाहेंगे।
<laughs> करोगे या नहीं करोगे?
अगर सबसे महत्वपूर्ण कोई चीज रही होगी उसमें, और हम लोग जब बजट पेश करेंगे तो खासकर किसान और व्यापारी का विशेष ध्यान रखा जाएगा।
चलिए मैं ठीक है सर, मैं मैं शौकत जी मैं आऊंगा थोड़ा सा।
ये दो व्यक्ति ऐसे होते हैं, ये दो।